नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा। तो दोस्तों आज हमारा पार्ट तीस है और हम इसमें देखने वाले हैं एक सौ तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को, और इसमें से सबसे ज़्यादा प्रश्न आपको दोस्तों देखने को मिलेंगे वो रहेंगे उत्तराखंड के। इसके अलावा हिंदी के भी बहुत सारे प्रश्न हैं, जी के भी है, सब कुछ है। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज के इन महत्वपूर्ण प्रश्नों को, और शुरुआत होगी उत्तराखंड के प्रश्नों से ही। और जो अभ्यर्थी नए हैं, अगर आपने अभी तक और पार्टों को नहीं देखा है तो दोस्तों प्ले लिस्ट में आकर आराम से आप उन्हें भी देख लीजिएगा। तो शुरुआत होगी दोस्तों यहाँ पर पहला प्रश्न है उत्तराखंड का, और बिल्कुल अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में पूछा गया था पहले ये भी। गंगोत्री का गंगा माता मंदिर किस राजा ने बनवाया था? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। सुदर्शन शाह, प्रताप शाह, अमर सिंह थापा या फिर कीर्ति शाह। अब जो अभ्यर्थी नए हैं उनके लिए मुश्किल है, उनको लग रहा होगा कि कोई पवार शासक इनमें से हो सकता है, लेकिन दोस्तों इसका सही उत्तर है यहाँ पर अमर सिंह थापा। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। गंगोत्री का गंगा माता मंदिर जो कि कहाँ है दोस्तों, उत्तरकाशी में है, और गोरखा जो सेनापति था अमर सिंह थापा ने ये बनाया था। कब बनाया था? तो दोस्तों अठारह सौ सात में। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है, अठारह सौ सात में। फिर इसका जो पुनर्निर्माण कराया था वो कराया था जयपुर के राजा माधो सिंह ने, माधो सिंह ने उन्नीस सौ पैंतीस में। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। तो इसका सही उत्तर रहेगा अमर सिंह थापा। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, नैनीताल हाईकोर्ट ने किस नदी को जीवित प्राणी का दर्जा दिया है? तो दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको भी लग ही रहा होगा कि इसका उत्तर गंगा नदी होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, इसका सही उत्तर है गंगा नदी। नैनीताल हाईकोर्ट ने गंगा नदी को जीवित प्राणी का दर्जा दिया है। अगला प्रश्न है, एच एम टी कारखाना कहाँ स्थित है? हालांकि अब ये बंद हो गया है। दोस्तों ये हो जाएगा रानीबाग नैनीताल में। तो रानीबाग नैनीताल, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध कत्था फैक्ट्री कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध जो कत्था फैक्ट्री दोस्तों वो हरिद्वार में ना होकर के वो है हमारी हल्द्वानी। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। दोस्तों कुछ आसान कुछ मुश्किल प्रश्न आपको इसमें देखने को मिलेंगे। उत्तराखंड के वर्तमान दो हज़ार अठारह, दोस्तों अभी दो हज़ार इक्कीस के यहाँ पर जो पुलिस महानिदेशक है वर्तमान में, इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों अशोक कुमार। यहाँ पर कोई नहीं ऑप्शन में, अशोक कुमार, अशोक कुमार। और कौन से नंबर के हैं? तो ग्यारहवें नंबर के हैं, तो वो भी आपको बिल्कुल याद रखना है। अशोक कुमार हैं वर्तमान में, और ये भी आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न यहाँ पर, प्रथम वकील जिन्होंने चंद्र सिंह गढ़वाली का केस लड़ा था। तो ये भी दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, चंद्र सिंह गढ़वाली का केस लड़ा था किसने? तो इसका उत्तर है दोस्तों बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने वीर चंद्र सिंह गढ़वाली का केस लड़ा था। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है। अगला प्रश्न है, राज्य में नई कृषि नीति लागू की गई, राज्य में नई कृषि नीति जारी की गई। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर 2011। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, नई कृषि नीति 2011 में। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य में शुद्ध सिंचन क्षमता में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो ये आपको बताना है सिंचाई में किसका है, नहरों से होती है, तालाबों से, कूपों से या नलकूपों से। तो दोस्तों इसका सही उत्तर बनेगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी, नलकूपों से। अगला प्रश्न है, किस जल विद्युत परियोजना को राष्ट्र का गांव, राष्ट्र के गांव की संज्ञा दी गई है? कालागढ़, मनेरी भाली, किसाऊ या फिर टिहरी। दोस्तों ये हो जाएगा हमारा टिहरी बांध, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। किसाऊ बांध देहरादून में है टोंस नदी पर, मनेरी भाली उत्तरकाशी में, कालागढ़ बांध रामगंगा पर पौड़ी में, मनेरी भाली भागीरथी। तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर टिहरी बांध, तो ऑप्शन नंबर बी। अगला है, उतियासु परियोजना किस जनपद में बनाई गई है? तो उतियासु दोस्तों ये जो है ये हो जाए, इसका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर पौड़ी गढ़वाल में, तो पौड़ी में है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, संतला देवी का मंदिर स्थित है। तो संतला देवी आपको बताना है कहाँ स्थित है। तो इसका उत्तर दोस्तों रुद्रप्रयाग में नहीं है, ये हो जाएगा देहरादून में। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, जामरानी बांध कहाँ प्रस्तावित है और दोस्तों ये किस नदी पर है, वो आपको चैट बॉक्स में बताना है। नदी जामरानी बांध परियोजना कहाँ प्रस्तावित है? तो हो जाएगा दोस्तों नैनीताल के, अब हल्द्वानी यहाँ पर है नहीं, तो हल्द्वानी नैनीताल में है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और किस नदी पर है ये आपको चैट बॉक्स में बताना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, टिहरी जल विद्युत परियोजना राष्ट्र को कब समर्पित की गई? अब यहाँ पर दोस्तों सारे ऑप्शन देखिए 2005, 2006, तो बाकी डेट भी बिल्कुल पास पास के ही हैं। और इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा जुलाई तो है, जुलाई है, जुलाई है, जुलाई है। दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर 30 जुलाई 2006। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, टिहरी जल विद्युत परियोजना को राष्ट्र को समर्पित पहला चरण इसका समर्पित किया गया था, तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर 30 जुलाई 2006। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, एग्जाम में आपको निश्चित रूप से फिर से बन सकता है क्योंकि एक बार पहले आ चुका है ये प्रश्न। तो हो जाएगा 30 जुलाई 2006। अगला प्रश्न है, जागेश्वर मंदिर के भीतर किस राजा की मूर्ति है? जागेश्वर धाम दोस्तों अल्मोड़ा में है, अगर आप गए हैं तो आपने देखा होगा। तो जागेश्वर मंदिर के भीतर दोस्तों कल्याण चंद नहीं है, रुद्रचंद नहीं है, ये हो जाएगा दीपचंद। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर।
अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है। तो आप सभी को पता है, अगर इनमें बात करें मनेरी भाली, टिहरी, विष्णु प्रयाग या कोटली भेल, दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर टिहरी। आप सभी को पता है टिहरी सबसे बड़ी है। अगला प्रश्न यहाँ पर, कोटेश्वर महादेव मंदिर कहाँ है? दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। कोटेश्वर महादेव मंदिर ये दोस्तों कहाँ है? रुद्रप्रयाग में। अभी दोस्तों यहाँ पर तो है कोटेश्वर महादेव, कई बार एग्जाम में बना है कोटेश्वर महादेव। और नारायण कोटी मंदिर दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा चर्चाओं में है अभी। तो नारायण कोटी मंदिर ये भी कहाँ है? तो ये भी रुद्रप्रयाग में है, क्योंकि एग्जाम में बन सकता है आने वाले एग्जाम में। तो कोटेश्वर महादेव मंदिर ये हो जाएगा हमारा रुद्रप्रयाग में। अगला है, खटीमा जल विद्युत गृह का निर्माण कब हुआ? तो ये आपको बताना है खटीमा, ये हो जाएगा दोस्तों 1955 में, तो ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर दीजिए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है इसमें। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। राजभवन जो इंग्लैंड के बर्मिंघम पैलेस की शैली में अठारह सौ सतानबे में निर्माण किया गया कहाँ? टिहरी में, देहरादून में, मसूरी या फिर नैनीताल। दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारा नैनीताल। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में चाय के बागानों हेतु चाय के पौधों को अंग्रेजों द्वारा कहाँ से मंगाया गया था? क्या वो इंग्लैंड इंग्लैंड से लाए थे, अमेरिका, श्रीलंका या फिर चीन? दोस्तों ये चाय ये लाए थे चीन से, तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों ने किसे राजनीति अंग्रेजों ने किसे राजनीतिक व्यक्ति को अंग्रेजों ने किस राजनीतिक व्यक्ति को जानवर की संज्ञा दी? अब किसे कहा? हरिकृष्ण रतूड़ी को कहा, भक्त दर्शन को, बद्रीदत्त पांडे को या हरगोविंद पंत को? दोस्तों ये कहा था कुमाऊं केसरी बद्रीदत्त पांडे को अंग्रेजों ने राजनीतिक जानवर की संज्ञा दी थी। संज्ञा मतलब आपको पता ही है कि नाम, संज्ञा। अगला प्रश्न है दोस्तों, ब्रिटिश काल में टिहरी रियासत में नया जंगलात बंदोबस्त कब लागू किया गया? तो ये भी दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। ब्रिटिश काल में टिहरी रियासत में नया जंगलात बंदोबस्त दोस्तों ये किया गया 1919 में। तो याद रखिएगा, बाकी ऑप्शन देखिए 1917, 18, 19, 20 बिल्कुल क्रम वाइज हैं और मुश्किल हो सकती है। तो हो जाएगा 1919 में, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। उत्तराखंड में पंचक्की घराटों, जो पंचक्की जो घराट है, घराटों के लिए पहला कानून किस वर्ष बना? 1917, 1930, 1874 या 1842। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और 1842 हो जाएगा इसका सही उत्तर। आज ही नहीं दोस्तों ये 1842 उस समय से ये चला रहा है, तो इसका उत्तर होगा यहाँ पर हमारा 1842। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पंचक्की को लघु उद्योग का दर्जा भी दिया गया है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, अंग्रेजों के शासनकाल में छोटी विलायत के नाम से किस नगर को जाना जाता था? तो ये चार ऑप्शन है, इनमें से आपको बताना है। तो छोटी विलायत दोस्तों इसका सही उत्तर रहेगा नैनीताल को, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है यहाँ पर, अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने अठारह सौ उनसत्तर में किस शहर को बसाया था? मसूरी, नैनीताल, रानीखेत या फिर कौसानी। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए, रानीखेत। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कौसानी के संस्थापक भी रैमजे माने जाते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने, यह दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ से बन सकता है जरूर। बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने सन 1922 में लैंसडाउन से किस साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन किया? अब दोस्तों अल्मोड़ा, कुमाऊं कुमुद, देखते ही ऑप्शन हटा देना, क्योंकि अल्मोड़ा कुमाऊं तो ये तो ऑप्शन आपको देखते ही हटा देना, अच्छे ऑप्शन बनेंगे एग्जाम में। ये हो जाएगा दोस्तों तरुण कुमाऊं। तरुण, तरुण का मतलब होता है युवक। दोस्तों बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने तरुण कुमाऊं का प्रकाशन कब किया? लैंसडाउन से। कहाँ से किया? लैंसडाउन से। वहाँ के ऑप्शन होंगे भी लैंसडाउन, कोटद्वार, कुछ और और ऑप्शन बनेंगे। तो ये आपको याद रखना है तरुण कुमाऊं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में जन सामान्य के साथ ही साधु सन्यासी वर्ग ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। इन्हीं में से एक थे स्वामी विचारानंद सरस्वती, जो देहरादून में एक प्रिंटिंग प्रेस चलाते थे जिसका नाम था अजय निर्भय अभय। दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर अभय, अभय नामक समाचार पत्र 1922 में स्वामी विचारानंद सरस्वती, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, गिरिजादत्त नैथानी ने गिरिजादत्त नैथानी ने 1902 में गढ़वाल समाचार नाम से एक मासिक पत्र का प्रकाशन किया। अब दोस्तों यहाँ पर अब क्योंकि गढ़वाल यहाँ पर आ गया तो नैनीताल कर नहीं सकते, कौसानी आप कर नहीं सकते, तो सीधे सीधे बचा ऑप्शन लैंसडाउन। पर एग्जाम में पूरे गढ़वाल के ऑप्शन होंगे, बिल्कुल दिक्कत होगी वहाँ पर आपको टिक करने में, तो सही से आपको भरना होगा क्योंकि ऑप्शन आयोग तगड़े देगा। तो यहाँ पर गिरिजादत्त नैथानी उन्नीस सौ दो में गढ़वाल समाचार, ये हो जाएगा लैंसडाउन से। अगला प्रश्न है, कृपाराम मिश्र मनहर। कृपाराम मिश्र को दोस्तों मनहर नाम से जाना जाता है। कृपाराम मिश्र मनहर का नाम अत्यधिक प्रसिद्ध था, इनके द्वारा गढ़वाल क्षेत्र से प्रकाशित किया गया। तरुण कुमाऊं अभी हमने देख लिया था, बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने लैंसडाउन से, कुमाऊं कुमुद कर नहीं सकते, ये हो जाएगा दोस्तों गढ़देश, गढ़देश 1928, तो ये हो जाएगा गढ़देश। अगला दोस्तों, ये भी पिछली बार बना था प्रश्न एग्जाम में, किसने सदियों से उपेक्षित व दबे कुचले किस वर्ग को, सदियों से उपेक्षित व दबे कुचले किस वर्ग को समाज में उचित अधिकार दिलाने के उद्देश्य से अल्मोड़ा से सन 1934 में, बाकी यहाँ से याद रखिए अल्मोड़ा से 1934 में और समता नामक साप्ताहिक हिंदी समाचार पत्र, इतना ही याद रखना, बाकी सब छोड़ दीजिए। तो अल्मोड़ा से 1934 में समता नामक साप्ताहिक हिंदी समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया था? लक्ष्मी देवी टमटा, सदानंद सनवाल अल्मोड़ा अखबार में थे, बुद्धि बल्लभ पंत अल्मोड़ा अखबार में, हरिप्रसाद टमटा, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हरिप्रसाद टमटा। फिर बाद में इन्होंने भी किया था लक्ष्मी देवी टमटा ने, ये हो जाएगा यहाँ पर हरिप्रसाद टमटा, तो ऑप्शन नंबर ए। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है दोस्तों पत्रकारिता का आखिरी प्रश्न है हमारा, क्योंकि हर रोज दोस्तों कुछ ना कुछ अलग जरूर रहता है, तो यहाँ से प्रश्न आते हैं, तो इसलिए आज ये पत्रकारिता वाले से प्रश्न है। कोटद्वार से संदेश, पहली बात तो ये प्रश्न है कि संदेश नामक कहाँ से निकला था, तो कोटद्वार से। नामक समाचार पत्र का प्रारंभ किसने किया था, तो ये जाएगा दोस्तों कृपाराम मिश्र। अगला प्रश्न यहाँ पर, अब यहाँ पर दोस्तों कुछ अलंकार के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, बाकी अलंकार सभी ने रटा होगा इसे। कनक कनकते सौगुनी मादकता अधिकाय, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो लगभग लगभग सभी को याद रहता है, क्योंकि कई बार एग्जाम में दिख जाता है। तो सीधे सीधे दोस्तों अगर ये दिख जाए तो यमक करना आपको, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कनक कनकते सौगुनी मादकता अधिकाय में यमक अलंकार है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, मनुष्य वह है जो मनुष्य के लिए काम करे, इनमें कौन सा अलंकार है? ये दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है। अब यहाँ पर दोस्तों इनमें से अनुप्रास तो है, लेकिन अनुप्रास के अनुसार ये दोस्तों लाटानुप्रास, तो ऑप्शन नंबर ए मनुष्य वह है जो मनुष्य के लिए काम करे, हो जाएगा लाटानुप्रास। अगला प्रश्न है यहाँ पर, संगति सुमति न पावी पावई परे कुमाति के धंध, राखो मेली कपूर में हींग लगे न हो सुगंध। इनमें आपको अलंकार बताना, दृष्टांत, उत्प्रेक्षा, रूपक या फिर प्रदीप। तो ये हो जाएगा दोस्तों दृष्टांत है, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, करत करत अभ्यास से जड़मति हो सुजान, ये आपने बचपन से ही कई कहते भी हैं इसको, तो ये इसमें आपको अब अलंकार बताना है, बाकी ये मोटिवेशन लाइन भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर करत करत अभ्यास से जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। तो बाकी आप अर्थ आप समझ ही गए होंगे। तो इनमें दोस्तों कौन सा अलंकार है ये आपको बताना है, तो हो जाएगा दोस्तों दृष्टांत, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर ये मुहावरे से प्रश्न है, तो बात बात में आपत्ति करना, इनमें आपको बताना कौन सा होगा। तीन महीने तेरह में, तीन तेरह होना नहीं, तीन लोग से नारा ऐसा भी नहीं है, ये हो जाएगा दोस्तों तीन पाँच करना, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, क्रोध को अपने ही भीतर दबाकर रह जाना, अब इनमें से आपको बताना है कौन सा इनमें से सही होगा। दांत दिखाना कतई नहीं, क्रोध को अपने भीतर दांत दिखाना नहीं, दांत पीस कर रह जाना, दांत तले उंगली दबाना, या दांतों में पसीना आना, ये भी नहीं। तो इन दोनों में से होगा, कौन सा होगा? तो दांतों तले उंगली दबाना तो ये भी नहीं होगा, ये होगा दोस्तों दांत पीस कर रह जाना, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला, अत्यंत प्रेम करना, क्या बात है, अत्यंत प्रेम करना, इनमें से आपको बताना है कौन सा दोस्तों इसका नयन शीतल होना नहीं, नयनों की पुतली ये भी नहीं, नयनों नयनों में भर रखना या फिर नयनों से नीर बनाना, नीर नहीं, ये हो जाएगा दोस्तों नयनों में भर रखना। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, अत्यंत प्रेम करना। अगला प्रश्न है, बिना परिश्रम के प्राप्त किया हुआ धन, मतलब परम गति पाना, परवान चढ़ाना कतई नहीं, परम गति ये भी नहीं, पर्दे की आड़ से शिकार करना ऐसा भी नहीं, मतलब कि बिना परिश्रम के प्राप्त किया हुआ धन वही हो गया, परोसा हुआ थाल कह सकते हैं, ये हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों, अभी आपको जीके के प्रश्न देखने को मिलेंगे, कंप्यूटर है, सबसे प्रश्न है, संविधान से है, इतिहास से है, सब जगह से प्रश्न है। और इसके अलावा फिर से उत्तराखंड आपको देखने को मिलेगी, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। और अभी तक आपने दोस्तों लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर से कर दीजिए। अगला प्रश्न है यहाँ पर, नीचे दिए गए वाक्य खंड के लिए सही शब्द का चयन कीजिए जो पहले घटित ना हुआ हो, अघटित, घटनापूर्व, अनुश्रुत नहीं। दोस्तों ये हो जाएगा अभूतपूर्व, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न है, अब ये प्रश्न को छोड़ देते हैं, सीधे यहाँ पर चलते हैं। जिसका वर्णन न किया जा सके, जिसका वर्णन न किया जा सके, अकथ्य हो नहीं सकता, अकथनीय, अनमोल नहीं, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर अवर्णीय, ये जिसका वर्णन न किया जा सके ये हो जाएगा अवर्णीय, ऑप्शन नंबर सी। बाकी अनमोल जिसका मोल न हो, अनमोल। अगला है, नीचे दिए गए इसे छोड़ देते हैं, जो जीता ना जा सके, जो जीता ना जा सके, इसके लिए एक शब्द बताना है, अविजित, दुर्जय, अजय या फिर विजयी। तो जीता न जा सके दोस्तों ये हो जाएगा अजय, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों, जिजीविषा का अर्थ है। अब आपने दोस्तों इसे बहुत बार तो सभी ने पढ़ा है, और जिजीविषा दोस्तों ये वर्तनी में भी आएगा, ये छोटी जी बड़ी जी फिर वी सा, तो इस तरह से ये वर्तनी में भी याद रखेगा, एक नंबर यहाँ भी दिला सकती है आपको, वर्तनी में आता है। जो जीवन जीने की इच्छा रखता हो, जो जीवित रहना चाहता है, या जीवित रहने की इच्छा, या इनमें से कोई नहीं। अब दोस्तों ये थोड़ा सा मुश्किल हो गया है, इनमें से कौन सा ऑप्शन टिक करें। दोस्तों जो इसका सही उत्तर दिया गया था ये दिया गया था यहाँ पर जीवित रहने की इच्छा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर, जीजीविषा। अगला प्रश्न है, बहुत अधिक समय से चल, चला आ रहा रिवाज कहलाता है, परंपरा, रूढ़ी, सभ्यता या लोकाचार। अब दोस्तों ये परंपरा जिन्होंने भी ऑप्शन दिया है, उत्तर दिया है या सोचा है, आप बिल्कुल गलत हैं, ये हो जाएगा रूढ़ी। बहुत अधिक समय से चला आ रहा है, इसके लिए कहेंगे रिवाज होगा ये रूढ़ी। अगला है यहाँ पर जो खाने योग्य हो, ग्रहणीय, स्वच्छ, शुद्ध या खाद्य, ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी खाद्य। अगला प्रश्न है यहाँ पर संध्या और रात्रि के बीच की वेला क्या कहलाती है? अर्ध दिवस, सायकाल, सकार या फिर गोधूली। तो सायकाल जिन्होंने किया बिल्कुल गलत, सकार भी नहीं होगा, ये हो जाएगा दोस्तों गोधूली। तो याद रखिएगा संध्या और रात्रि के बीच की वेला ये हो जाएगी गोधूली, गोधूली। अगला प्रश्न है दोस्तों, अब यहाँ से आपको बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न देखने को मिलने वाले हैं।
एग्जाम में बन सकते हैं दोस्तों, लोअर पीसीएस तक में यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। 1946 का कैबिनेट मिशन तीन कैबिनेट मंत्रियों में से गठित था, निम्नलिखित में से कौन इसका सदस्य नहीं था? अब दोस्तों ये लॉर्ड पैथिक लॉरेंस ये भी थे, ए वी अलेक्जेंडर ये भी थे, सर स्टैफोर्ड क्रिप्स ये भी थे। ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है लॉर्ड एमरी। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा हमारा डी बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न यहाँ पर संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था। तो 1946 में दोस्तों दो ऑप्शन है, इनमें ही टक्कर है। ये हो जाएगा दोस्तों 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है। 9 दिसंबर 1946, सच्चिदानंद सिन्हा थे इसमें। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष था? कौन था इनमें से आपको बताना है। We are Ambedkar, Nehru, Rajendra Prasad या फिर पटेल। अब दोस्तों यहाँ पर अंबेडकर नहीं करना है, इसका उत्तर होगा यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर भारतीय उपनिवेश के लिए प्रभु संपदा संबंध संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा, मौलाना अबुल कलाम आजाद या फिर सी राजगोपालाचारी या फिर राजेंद्र प्रसाद। भारतीय उपनिवेश के लिए प्रभुता संपन्न संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष यहाँ पर दोस्तों बात कही गई है। तो इसका उत्तर है दोस्तों यहाँ पर option number D Sachchidanand Sinha. अगला, सच्चिदानंद सिन्हा किसके साथ जुड़े हुए थे? तो एक आंदोलन है जैसे दांडी मार्च, सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर भारत छोड़ो। तो दोस्तों ये जुड़े गए जुड़े हुए थे तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर, स्वतंत्र भारत के लिए संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्न में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? स्वराज पार्टी ने 1935 में, मुस्लिम लीग ने 1942 में, स्वरूप दल सम्मेलन ने 1946 में या फिर कांग्रेस पार्टी ने 1936 में। तो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस पार्टी ने 1936 में। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर, भारत का अंतिम वाइसराय था। तो इनमें से आपको बताना है भारत का अंतिम वाइसराय कौन था। तो दोस्तों इनमें से आपको बताना है इनमें से कौन था। ये हो जाएगा यहाँ पर लॉर्ड माउंटबेटन। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों इसका हमारा बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर, भारत के प्रथम एवं अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल थे। भारत के प्रथम एवं अंतिम गवर्नर जनरल थे। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों यहाँ पर सी राजगोपालाचारी। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और एग्जाम में दोस्तों ये बन सकता है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि विधि या कानून मंत्री कौन थे, ये आपको बताना है। तो इसका उत्तर रहेगा दोस्तों बी आर अंबेडकर। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका, सॉरी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर।
अगला है, भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारत के विभाजन के समय, आज़ादी के समय मतलब उस समय, तो राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों इसका उत्तर यहाँ पर जे बी कृपलानी। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता दिवस के समारोह में निम्नलिखित में से कौन नेता कहीं भी सम्मिलित नहीं हुआ? इनमें से आपको बताना है, राजेंद्र प्रसाद, वल्लभ भाई पटेल, महात्मा गांधी या फिर जे एल नेहरू। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा महात्मा गांधी। बिल्कुल सही उत्तर है महात्मा गांधी। अगला प्रश्न है यहाँ पर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1946 में मेरठ आयोजित अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो 1946 में आपको बताना है जो मेरठ अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर जे बी कृपलानी। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, जे बी कृपलानी ने की थी। अगला है, भारतीय संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्योंकि ये शुभ दिन था, भारत छोड़ो आंदोलन नहीं। कांग्रेस ने स्थिति को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर, स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था? दोस्तों ये भी एग्जाम में प्रश्न बन सकता है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, लोअर पीसीएस तक यहाँ भी पूछा जा सकता है। बाकी जो आप vdo vpdo पटवारी किसी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। Uttarakhand पुलिस, फॉरेस्ट गार्ड, किसी के लिए भी तो इस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो इनमें से आपको बताना है कौन होगा, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जे एल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद या जिन्ना। तो दोस्तों इसका उत्तर होगा यहाँ पर M Jinnah, Mohammad Ali Jinnah, option number A. अगला प्रश्न है यहाँ पर, गोपाल कृष्ण गोखले ने किस वर्ष भारत सेवक मंडल यानी कि सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी 1905 में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ उत्तराखंड के प्रश्न और देखने को मिलेंगे, बाकी फिर उसके बाद इस तरह से आते रहेंगे, फिर और उत्तराखंड कुछ प्रश्नों के बाद फिर और जीके, तो इस तरह से दोस्तों ये चलता रहेगा। तो अगला प्रश्न है यहाँ पर, कितने दिन के अनशन के पश्चात 25 जुलाई सन 1944 को श्रीदेव सुमन का निधन हुआ? तो ये भी आपको याद रखना है 25 जुलाई 1946 को। और आपको बताना है कि पहली बार श्रीदेव सुमन दिवस कब मनाया गया था? पहली बार श्रीदेव सुमन दिवस कब मनाया गया था, ये आपको चैट बॉक्स में बताना है।
और कितने दिनों के बाद? तो चौरासी दिनों के। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर, कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में विलय कब हुआ? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा कुमाऊं परिषद का जो कांग्रेस में विलय हुआ था ये हुआ था उन्नीस सौ छब्बीस में। कुमाऊं परिषद के छह अधिवेशन हुए थे। अगला प्रश्न है, कवि भरत को ज्योतिक राय की उपाधि किसने दी थी? तो आप दोस्तों जौ से ज्योतिक राय, तो जहांगीर, आप जौ से जो याद रख सकते हैं, तो हो जाएगा यहाँ पर जहांगीर। तो कवि भरत को ज्योतिक राय की उपाधि दी थी जहांगीर ने। अगला प्रश्न है, स्कंद पुराण में गढ़वाल को किस नाम से? आप दोस्तों मानस खंड तो कर नहीं सकते, ये हो जाएगा यहाँ पर केदारखंड। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर, बिशनी देवी शाह कौन थी? एक लेखिका थी, कवित्री थी, समाज सुधारक थी या स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी? ये हो जाएगा दोस्तों जेल जाने वाली प्रथम महिला, एक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी बिशनी देवी शाह, बागेश्वर से इनका संबंध था। अगला प्रश्न यहाँ पर, अल्मोड़ा नगर पालिका पर भी झंडा फहराया था। अगला प्रश्न यहाँ पर, किस स्थान में भगवान बुद्ध के केस यानी कि जो बाल हैं, नख सुरक्षित रखे गए हैं, नख नाखून, तो दोस्तों इनमें से आपको बताना है किस स्थान पर है। तो दोस्तों इसका क्षेत्र रहेगा काशीपुर। काशीपुर उधम सिंह नगर में भगवान बुद्ध के केस नख सुरक्षित रखे गए हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, गढ़वाल में प्रजामंडल नामक संस्था की स्थापना कब हुई? तो इनमें से आपको बताना है कब हुई गढ़वाल में प्रजामंडल नामक संस्था की स्थापना। दोस्तों ये हुई थी तेईस जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। चक्खूवाला देहरादून में हुई थी। अगला प्रश्न है, आज़ाद हिंद फौज में वीरता दिखाते हुए कितने गढ़वाली सैनिक शहीद हुए? तो ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है आज़ाद हिंद फौज में, ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आठ सौ। अगला प्रश्न है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी, नैनीताल में झंडा सत्याग्रह कब किया गया? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम में। अब देखिए ऑप्शन, आपको सन याद है तो आप कर ले जाएंगे उन्नीस सौ तीस, इकतीस, बत्तीस, बाकी तीस अप्रैल तो सभी में है। तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए तीस अप्रैल उन्नीस सौ तीस नैनीताल में झंडा सत्याग्रह किया गया। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, बेकार आंदोलन कब और कहाँ से आरंभ हुआ था? अगर आपको बागेश्वर याद है, बाकी उन्नीस सौ इक्कीस पौड़ी, उन्नीस सौ इक्कीस टिहरी, अल्मोड़ा सब है। ये हो जाएगा दोस्तों तेरह चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को बागेश्वर से। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। हालांकि उस समय बागेश्वर भी अल्मोड़ा में था। अगला यहाँ पर उत्तराखंड का बारदोली किस स्थान को कहा जाता है? तो सालम को नहीं कहा जाता, ये हो जाएगा यहाँ पर सल्ट। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, अल्मोड़ा में होम रूल लीग की स्थापना कब हुई? अल्मोड़ा में, और आपको बताना है देहरादून में होम रूल लीग की स्थापना कब हुई, ये आपको चैट बॉक्स में बताना है देहरादून में होम रूल लीग की स्थापना कब हुई।
तो अल्मोड़ा में होम रूल लीग की स्थापना दोस्तों ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए 1914 में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, कुंती वर्मा को जिंदा या मुर्दा पकड़ने का आदेश जारी हुआ था, तो इनमें से आपको बताना कब हुआ था। दोस्तों ये हुआ था 1932 में, तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न दोस्तों अभी हमने देखा था शुरुआत में ही, श्रीदेव सुमन कब शहीद हुए थे? तो अभी हमने देखा था चौरासी दिन के भूख हड़ताल के बाद 25 जुलाई 1944 को, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर, चंद राजवंश की कुल देवी का नाम क्या था? नंदा देवी, राजराजेश्वरी, तो पंवारों की हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हमारा बाला सुंदरी। अगला प्रश्न यहाँ पर, नैना पीक की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? तो नैना पीक दोस्तों नैनीताल में है, इसकी आपको समुद्र तल से ऊंचाई बतानी है कि कितनी है। तो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हमारा छब्बीस पंद्रह मीटर। पर दोस्तों यहाँ पर तो ऑप्शन छब्बीस ग्यारह दिया नहीं है, तो हम छब्बीस पंद्रह ही कर लेंगे, वरना छब्बीस ग्यारह ऑप्शन में हो तो आप उसकी तरफ जा सकते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर, राज्य सरकार ने राज्य सरकार द्वारा 2019 में कितने ब्लॉकों को जैविक ब्लॉक घोषित किया गया? दोस्तों ये किया गया था 10 ब्लॉकों को, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न जिलों में से सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला है। अब दोस्तों यहाँ पर चार जिले हैं, इनमें से आपको बताना है। अब ये नहीं कि यहाँ पर चमोली होगा, नहीं है ऑप्शन। चंपावत, रुद्रप्रयाग, बागेश्वर या हरिद्वार, तो इनमें से दोस्तों सबसे ज़्यादा है ये हो जाएगा यहाँ पर हरिद्वार का ऑप्शन नंबर डी। बाकी सबसे कम की बात करें तो ये हो जाएगा चंपावत। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की महिला राज्यपाल कौन थी? दोस्तों इसका क्षेत्र है यहाँ पर श्रीमती मार्गरेट अलवा, तो ऑप्शन नंबर सी बनेगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला है, उत्तराखंड विधानसभा में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? तो आप सभी को बताएँ कि एक होगा इसका सही उत्तर, तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है यहाँ पर, राज्य लोक सेवा आयोग अपने कार्यों की वार्षिक रिपोर्ट देता है। तो दोस्तों लोअर पीसीएस 2016 में प्रश्न आया हुआ है, राज्य के मुख्य न्यायाधीश को, गृह मंत्री को राज्य के, या राज्य के मुख्यमंत्री को, या फिर राज्य के राज्यपाल को। दोस्तों मुख्यमंत्री नहीं है, इसका उत्तर है राज्य के राज्यपाल को, तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड मंत्री परिषद में अधिकतम मंत्री हो सकते हैं। तो लोअर पीसीएस 2016 में प्रश्न आया हुआ था ये भी, ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बारह, तो बारह हो सकते हैं, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न यहाँ पर, उत्तराखंड विधानसभा में अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? ये भी दोस्तों लोअर पीसीएस में आया होता, तो आप सभी को बताया दो, कौन कौन सी, एक दून की चक्राता और एक उधम सिंह नगर नानकमत्ता।
अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर, उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? अभी तक दोस्तों न जाने कितनी बार प्रश्न बनाए हो गए और सभी को एक नंबर मिल जाएगा इसमें। तो हो जाएगा दोस्तों श्री सुरजीत सिंह बरनाला, सुरजीत सिंह बरनाला। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है। महिला सब इंस्पेक्टर बना था, सिख समुदाय, मुस्लिम समुदाय, एंग्लो इंडियन समुदाय, जैन समुदाय। ये हो जाएगा दोस्तों एंग्लो इंडियन समुदाय, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला उत्तराखंड का राजकीय पुष्प है। अब महिला कांस्टेबल में बिल्कुल आसान सा प्रश्न पूछ लिया गया, तो राजकीय पुष्प दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ब्रह्म कमल। जल्दीबाजी में बुरांस भी लग सकता है, बुरांस वृक्ष से है, जल्दीबाजी में लग सकता है, वरना कोई गलती नहीं होगी। अगला प्रश्न है यहाँ पर, उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ। दोस्तों न जाने कितनी बार प्रश्न बन चुका होगा, बहुत बार आ गया ये भी। ये हो जाएगा दोस्तों सत्ताईस मार्च 2016 से, सत्ताईस मार्च 2016 को, बारह मई 2016 तक। ये हो जाएगा यहाँ पर सत्ताईस मार्च 2016। अगला उत्तराखंड के प्रथम पुलिस महानिदेशक, ये हो जाएगा दोस्तों अशोक कांत शरण, इसका बिल्कुल सही उत्तर है Ashok Kant Sharan, option number D. अगला है उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड कब हुआ? तो एक जनवरी 2007 से रखा गया उत्तराखंड, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों, और अभी आपको उत्तराखंड के प्रश्न देखने को मिलेंगे तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और अभी तक आपने दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर से कर दीजिए, और अगर आपने और पार्टों को नहीं देखा है तो उन्हें भी आप दोस्तों प्ले लिस्ट में आकर आराम से देख लीजिएगा। तो अगला प्रश्न है यहाँ पर, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सभी नागरिकों के लिए समान न्याय और मुफ्त कानूनी सहायता को प्रोत्साहित करता है? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, इसका सही उत्तर अनुच्छेद बत्तीस से नहीं करना है, ये हो जाएगा अनुच्छेद उनतालीस ए, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में एक नए राज्य नए राज्य के गठन के लिए दिया गया है? तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद तीन। अनुच्छेद तीन में है नए राज्यों के गठन की बात की कही गई है उसमें। अगला है यहाँ पर, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद धर्म, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान आदि के आधार पर भेदभाव पर रोक लगाता है? ये हो जाएगा दोस्तों अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद पंद्रह। अगला प्रश्न है यहाँ पर, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जनसंख्या के किसी समूह में बोली जाने वाली भाषा को लेकर विशेष प्रावधान किए गए? दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसका सूत्र होगा अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस होगा, ना कि अनुच्छेद तीन सौ सैंतीस। तो अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस इसका दोस्तों बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस ग्रह का औसत जनघनत्व, सॉरी जनघनत्व नहीं है, औसत घनत्व सबसे अधिक है? बृहस्पति, मंगल, पृथ्वी या फिर बुध। तो इनमें से आपको बताना है। तो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर बुध है इसका सही उत्तर, ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न है यहाँ पर, किसने सबसे पहले पृथ्वी की परिधि को मापा? तो ये ना मापा था दोस्तों हिकेटियस ने नहीं है, यह है दोस्तों इरेटोस्थनीस। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला है, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास उसके विषुवतीय व्यास से कितना कम है, ये आपको बताना है। ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी तैंतालीस किलोमीटर। अगला प्रश्न है, रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति आग्नेय या तलछटी चट्टानों से होती है या फिर आग्नेय और तलछटी दोनों चट्टानों से होती है? ये हो जाएगा दोस्तों आग्नेय और तलछटी दोनों चट्टानों से होती है रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन कायांतरित शैल है? तो दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, कायांतरित शैल यहाँ पर ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संगमरमर। तो याद रखिएगा एग्जाम में बन सकता है संगमरमर। अगला है, निम्नलिखित में से रूपांतरित चट्टान नहीं है। स्लेट है, स्फटिक है, संगमरमर भी है, तो ये हो जाएगा यहाँ पर ग्रेनाइट। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? अब दोस्तों यहाँ पर मेडागास्कर, न्यू गिनी, सुमात्रा या बोर्नियो। तो इसमें से दोस्तों हम न्यू गिनी करेंगे, क्योंकि इसमें से करेंगे हम न्यू गिनी, तो ग्रीनलैंड है नहीं, तो ये करेंगे न्यू गिनी। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ज्वालामुखी मूल का है? तो हो जाएगा दोस्तों रियू यूनियन द्वीप। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला है, ग्रेनेडा अवस्थित स्थित है, अवस्थित है स्थित है कुछ भी कह सकते हैं। अरब सागर, चीन सागर, कैरिबियन सागर है, इनमें से कोई नहीं। ये हो गया दोस्तों कैरिबियन सागर, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है दोस्तों हिंदी, अभी और उत्तराखंड आपको देखने को मिलेंगे फिर जी के। अगला प्रश्न है, जंगल का पर्यायवाची है। तो जंगल का दोस्तों पर्यायवाची हो जाएगा कांतार, विपिन, जंगल, अरण्य, ये सब ये हो जाएगा कांतार। अगला प्रश्न है, क्रोध का पर्यायवाची है। क्रोध का वैमनस्य हो नहीं सकता, भांति होनी, संताप नहीं, ये हो जाएगा अमरस, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, कंधा का तत्सम आपको यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों ये वाला स्कंद नहीं होगा, ये होगा ऑप्शन नंबर बी स्कंद। अगला है, निम्नलिखित में से तत्सम है। जेठ तद्भव है, ठेस तद्भव है, भौरा ये भी तद्भव है, ये हो जाएगा मेघ, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है दोस्तों, अब यहाँ पर उत्तराखंड के कुछ जो वन लाइनर है इन्हें हम देख लेते हैं। डांग श्रीनगर में मंगलेश्वर शिव मंदिर का निर्माण किसने कराया था? दोस्तों ये हो जाएगा चंद्रमणि डंगवाल ने कराया था, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर बालेश्वर मंदिर चंपावत। अब दोस्तों सप्तेश्वर मंदिर समूह जो चंपावत में है, सात मंदिरों का समूह, तो बालेश्वर मंदिर चंपावत का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? तो ये एग्जाम में बन सकता है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। उद्यान चंद, सॉरी उद्योत चंद हो जाएगा इसका सही उत्तर, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, देहरादून में बौद्ध मंदिर का उद्घाटन कब हुआ? तो ये हुआ था दोस्तों 2002 में, बाकी 28 अक्टूबर 2002 ये सब है, तो ये जाएगा दोस्तों यहाँ पर 2002 में, इतना याद रखिए।
अगला लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? दोस्तों लोकटक झील हो जाएगा मणिपुर में, मिजोरम में नहीं। अगला उमियम झील किस राज्य में स्थित है? दोस्तों उमियम झील ये मिजोरम में नहीं, यह है मेघालय में। तो ऑप्शन नंबर सी बनेगा उमियम झील, झील जो है यह मेघालय में। अगला चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? दोस्तों ये यूपी में है, बाकी उत्तराखंड के तो आपको सभी पता ही होंगे। अगला प्रश्न है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? आपको बचपन से पता है, ये हो जाएगा असम में। अगला प्रश्न यहाँ पर केवलादीप, केवलादेव घना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? राजस्थान में तो है, बाकी राजस्थान के तीन ऑप्शन है यहाँ पर, तो अलवर में नहीं है दोस्तों, यह भरतपुर में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा फुटलूज उद्योग का एक उदाहरण है? एल्युमिनियम, सॉफ्टवेयर, चीनी या फिर तेल शोधक। ये हो जाएगा दोस्तों सॉफ्टवेयर, ऑप्शन नंबर सी। अगला दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है, तो ये कहा जाता है दोस्तों यहाँ पर कोयम्बटूर को, कोयम्बटूर को भारत का कहा जाता है, भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को, और उत्तर भारत का कहा जाता है कानपुर को, तो ये भी बन सकता है। अगला है कारागम धार्मिक लोक नृत्य संबंधित है, तो बहुत कम अभ्यर्थी इसको सही कर पाएंगे एग्जाम में भी। दोस्तों ये हो जाएगा तमिलनाडु से, अब आप बिल्कुल सही कर लेंगे। तो कारागम लोक नृत्य दोस्तों ये हो जाएगा तमिलनाडु से। अगला है किसके शासनकाल में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की, वह कौन था? इनमें से आपको बताना है। ये हो जाएगा दोस्तों सिकंदर लोदी, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, आपको बिल्कुल याद रखना है सिकंदर लोदी। अगला प्रश्न यहाँ पर अणुव्रत शब्द किस धर्म से जुड़ा है? बौद्ध धर्म से नहीं है दोस्तों, ये हो जाएगा यहाँ पर जैन धर्म, तो ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न यहाँ पर बी आई ओ एस, दोस्तों एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है, कंप्यूटर की फुल फॉर्म जरूर आती है वहाँ पर। तो बी आई ओ एस तो हो जाएगा दोस्तों बेसिक तो सब में है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही उत्तर दोस्तों, याद रखिएगा basic input output system B I O S. तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है। अगला डॉस का पूर्ण रूप क्या है? डॉस का पूर्ण रूप दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। अगर आए कि साइबर लॉ की शब्दावली में डॉस का अर्थ क्या है, तो वो हो जाएगा यहाँ पर डिनाइल ऑफ सर्विस, तो अंतर हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर disk of disk operating system हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। दोस्तों यहाँ पर कुछ उत्तराखंड के वन लाइनर हैं जिन्हें हम देख लेते हैं। तुंगनाथ जाने के लिए पैदल मार्ग शुरू होता है, दोस्तों चोपता जो रुद्रप्रयाग में यहाँ से शुरू होता है, तुंगनाथ रुद्रप्रयाग में है और चोपता से शुरू होता है, एग्जाम में बन सकता है, तो याद रखिएगा। अगला प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया, तो मुक्केबाज, मुक्केबाजी से इनका संबंध है था हरि सिंह थापा, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना, हरि सिंह थापा 2013 में इनको दिया गया था। अगला गढ़वाल राइफल का युद्ध घोष, युद्ध जय घोष क्या है? दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर जय बद्री विशाल, तो ये आपको याद रखना है जय बद्री विशाल। अगला है कालसी शिलालेख, कालसी कालकूट सुदनगर इसका नाम है, तो कालसी शिलालेख की खोज किसने की थी? तो 1860 में दोस्तों जॉन फॉरेस्ट। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला राज्य का सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर है, ये होता है दोस्तों तुंगनाथ, रुद्रप्रयाग में है तुंगनाथ। फिर उसके बाद आएगा केदारनाथ। तो ऊंचाई दोस्तों छत्तीस अस्सी है तुंगनाथ की, केदारनाथ की पैंतीस चौरासी। अगला प्रश्न है यहाँ पर दोस्तों, ज़्यादा प्रश्न नहीं है, बहुत कम प्रश्न बचे हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्न में से कौन सी संस्था राजकोषीय की नीति तैयार करती है? दोस्तों जल्दीबाजी में आरबीआई ठीक हो सकता है। दोस्तों इसका सही उत्तर होगा राजकोषीय की नीति, ये हो जाएगा वित्त मंत्रालय। मौद्रिक नीति दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर आरबीआई। ऑप्शन नंबर सी की तरफ जान जाएंगे हम। यहाँ पर होता कि मौद्रिक नीति तो आरबीआई, और यहाँ पर है राजकोषीय की नीति हो जाएगा दोस्तों वित्त मंत्रालय। अगला प्रश्न है, घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है? करों में कमी, मुद्रा आपूर्ति में बढ़ोतरी, मुद्रा आपूर्ति में कमी या फिर मजदूरी में बढ़ोतरी। ये हो जाएगा दोस्तों मुद्रा आपूर्ति में बढ़ोतरी। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया नामक पुस्तक के लेखक हैं। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, एग्जाम में बन सकता है। इसका उत्तर है दोस्तों सर एम विश्वेश्वरैया। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे 130 महत्वपूर्ण प्रश्न। 130 में से दोस्तों ज़्यादातर प्रश्न आपके सही हुए होंगे। और अभी तक आपने दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा। और अगर आप नए हैं, अभी तक आपने और पार्टों को नहीं देखा है तो उन्हें भी जरूर से देख लीजिएगा। तो thank you friend, thank you so much. तैयारी करते रहिए, मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में।